सब्सक्राइब कीजिए नासा हिंदी न्यूज चैनल को और दबाए इस बेल आइकॉन को तकी आपको मिली सके हमारी लेटिस वीडियो सबसे पहले और यह दिखाई पड़ते हैं असल में यही गड़े और उनकी परचायां ही चान्द के चेहरे पर काले धब्बे से दिखाई पड़ते हैं चान्द के दक्षिनी धुरूब के पास मौजूद पिटसकस्ती क्रेटर की तस्वीर इसमें उसकी बनावत साफ दिख रही है कैसे बनते हैं चान्द की सता पर ये गड़े चान्द की सता पर अक्सर दरजनू या उससे जादा की संख्या में उलकापिंड, शुद्र ग्रह और धूम के तु टक्राते रहते हैं इनके टक्राने की वज़े से ही हजारों वर्षों से चान्द की सता पर ऐसे गड़े बन रही है ये भी बता सकता है कि चान्द की सता पर कौन सा गड़ा कब बना है जैसे पहली तस्वीर में अगर आप ध्यान से देखे तो आपकों पता चलेगा कि कौन सा गढधा नया है और कौन सा पुराना है नए गढधे की पहचान, नए गढधे का रंग ज्यादा चमकदार और पीले रंग का देख रहा है उसके चारों तरफ ताजी मिट्टी और धूल दिखाई दे रही है इन गढधों के अंदर का रंग चांद की सता से चमकदार और हलके रंग का होता है दो, पुराना गढधा गहरे रंग का, चांद की सता पर जिन गढधों का रंग गहरा है यानी काला, नीला और गहरा हरा है वो पुराना गढधा है इन गढधों के अंदर का रंग चांद की सता से मिलता है इसरो द्वारा जारी इस तस्वीर में साफ तौर पर देख रहे हैं नै और पुराने गढधे कितने प्रकार के गढ़वे बने हैं चांद की सता पर से मिले आंकडों से यह भी पता चलता है कि चांद की सता पर उलकापिंड, शुद्र ग्रह और धूम के तू तक्राने से वर्टिकल सीधे गहरे गढ़वे और अबलीक परोक्ष तेरे गहरे गढ़वे बनते हैं एक, वर्टिकल गढ़वे, उलकापिंड, शुद्र ग्रह और धूम के तू जब एकदम सीधे जाकर चांद की सता पर तक्राते हैं तब जो गढ़वे बनते हैं उसे वर्टिकल क्रेटर या सीधा गहरा गढ़वा कहते हैं चारों तरफ से इनकी गहराई लगभग एक बराबर होती है 2. अबलीक गढ़वे, उलकापिंड, शुद्र ग्रह और धूम के तू जब चांद की सता से सीधे न तक्रा कर तेरहे मेरे तरीके से तक्राते हैं तब अबलीक प्रेटर या परोक्ष तेरहे गहरे गढ़वे बनते हैं इनमें एक तरफ से गढ़वे की गहराई ज्यादा होती है, जबकि एक तरफ हलका धलान होता है ऐसे गढ़वों की गहराई एक समान नहीं होती है आखिर कितने गड़े हैं चांद पर चांद की सतह पर कितने गड़े हैं इसका सही आंकड़ा किसी भी देश की अंतरिक्ष एजेंसी या वैज्ञानिकों के पास नहीं है लेकिन एक अनुमान के अनुसार चांद पर 5185 गड़े ऐसे हैं जो 19 किलोमेटर से ज्यादा चौड़े हैं 10 लाख गड़ों की चौड़ाई करीब 1 किलोमेटर है जबकि करीब 50 लाख गड़े ऐसे हैं जिनकी चौड़ाई करीब 10 मीटर या उससे अधेक है